हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे BRO GREF MSW Painter के लिए जिसने अप्लाई किया था उनके एग्ज़ाम डेट और Admit Card की लिस्ट है वो जारी कर दी गई है। हम बात करेंगे कट ऑफ क्या रही है, Admit Card कब तक आएंगे, आगे क्या प्रोसेस रहने वाला है, जिनके Admit Card नहीं आएंगे वो क्या करें, दूसरी लिस्ट आएगी या नहीं आएगी, सभी सवालों के जवाब आपको आज के वीडियो में मिलने वाले हैं। तो आज का वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं जिससे आने वाले Notification आपको प्राप्त हो सके। आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ के इससे संबंधित स्टडी मटेरियल भी प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज बीआरओ के द्वारा मेस वेटर और पेंटर के लिए एग्जाम डेट वो घोषित कर दी गई। सबसे पहले हम नोटिस की चर्चा करते हैं जो लिस्ट जारी की गई है। रिटन एग्जाम की लिस्ट की आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। जो वैकेंसी थी उसके Admit Card और कट ऑफ, इन सभी बातों की हम चर्चा करेंगे। आप देख सकते हैं list of candidate for call letter issue for appearing written exam in MSW Painter के लिए आज सबसे पहले मेस वेटर के लिए जारी की और आज अब पेंटर के लिए भी जारी कर दी गई है। एडवर्टाइजमेंट नंबर आप देख सकते हैं जीरो दो दो हज़ार इक्कीस आपका होने वाला है। रिपोर्टिंग टाइम और डेट ऑफ रिटन एग्जाम आप देख सकते हैं चौबीस मई 2022 को आपका एग्जाम होने वाला है। तो लगभग बीआरओ ने आपको बहुत समय दिया है पढ़ने के लिए, तो आप अभी तैयारी में जुट जाएं और अपनी तैयारी को मजबूत करें। रिपोर्टिंग टाइम आपका आठ बजे का रहने वाला है। एग्ज़ाम सेंटर की बात करें, मेन बीआरओ के सेंटर पे पुणे में आपका एग्ज़ाम होने वाला है। ट्रेड आप अपने देख सकते हैं MSW Painter के लिए। कट ऑफ इसमें नहीं गई है। जो एलिजिबल candidate थे, जिनके पास एक्सपीरियंस था या ट्रेड सर्टिफिकेट था, उन सभी को एग्ज़ाम के लिए बुलाया गया है। इसके अलावा आपको किसी प्रकार का कांटेक्ट करना है तो आप इन बीआरओ के नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम बात करेंगे इसमें इम्पोर्टेंट नोट्स की, तो आपको एग्ज़ाम सेंटर पर जाने से पहले मास्क लेके जाना है, सैनिटाइज़र लेके जाना है, ब्लू पेन या क्लिप बोर्ड क्लिप बोर्ड हो तो ले जाना, नहीं तो ऐसे ही चल जाएगा। ब्लू या ब्लैक पेन लेके जाना है, ओरिजिनल Admit Card लेके जाना है, जो बीआरओ के द्वारा आपको आपके पते पे सेंड किया जाएगा। यदि जिनका Admit Card नहीं आई उनके बारे में भी हम बात करेंगे। मोबाइल फ़ोन ये सब अलाउ नहीं है वहाँ पे। रिपोर्ट है वो आपको Admit Card और आइडेंटिटी प्रूफ के साथ जाना है। आप देख सकते हैं लिस्ट में आपके कंट्रोल नंबर दिए हुए हैं, नाम दिया हुआ है, फादर्स नेम और डेट ऑफ बर्थ है। अब हम बात करेंगे पेंटर के लिए कितने candidate को बुलाया गया है एग्जाम के लिए, तो आप इस लिस्ट में देख सकते हैं। लिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं।
कट ऑफ है इसमें नहीं गई है। जो एलिजिबल candidate थे उन सभी को बुला लिया गया है। तो आप देख सकते हैं टोटल 455 candidate को बुलाया गया है। कैटेगरी वाइज देख सकते हैं कितने candidate थे, दो सौ तिरानवे candidate और उसके अलावा ई डब्ल्यू एस candidate को आप जोड़ के देख सकते हैं। तो आपका लिस्ट में नाम है तो आप अभी से तैयारी में लग जाएं। आगे हम इस नोट्स की बात करें तो बताया गया the admit card of above candidate has been send through, आपके एड्रेस पे बी आर ओ के द्वारा रजिस्टर पोस्ट के माध्यम से सेंड कर दिया जाएगा। तो आप पोस्टल जहाँ पे भी आपका पोस्ट ऑफिस नज़दीक है उसके संपर्क में रहें। बी आर ओ ने बताया कि जिनका Admit Card नहीं आई, in case any candidate does not receive the admit card, he have appear for written test only with the list publish on B R O website. तो जो ये वेबसाइट पे लिस्ट जारी की गई है, यदि आपका Admit Card नहीं है तो जिस लिस्ट में आपका जहाँ पे नाम है उसकी फ़ोटोकॉपी लें, आइडेंटिटी प्रूफ लें और एक फ़ोटो लेके आप ग्रिप सेंटर पहुंच सकते हैं, आपका एग्ज़ाम दिलवा दिया जाएगा। बात करें एग्ज़ाम डेट की तो आप देख सकते हैं रिटन एग्ज़ाम 24 मई 2022 को होने वाला है, सुबह 8 बजे ग्रिप सेंटर पुणे पे। इसके अलावा इस भर्ती से संबंधित आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपकी सहायता की जाएगी। सेकंड लिस्ट इन पर आने के चांस नहीं है, आप देख सकते हैं कट ऑफ नहीं गई है, जो भी candidate थे उन सभी को एग्ज़ाम के लिए बुला लिया गया है। तो ये जानकारी थी, जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं जिससे आने वाली Notification आपको प्राप्त हो सके और जो भी बी आर ओ की न्यूज़ आएगी वो आपको सबसे पहले और सटीक जानकारी दी जाएगी और आपकी हेल्प की जाएगी। आगे क्या-क्या प्रोसेस होने वाला है उन सब भी की हम भी चर्चा करने वाले हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।